दोस्तों, ये ऐसी एक पॉलिशिंग है जो आपके चेहरे की झुर्रियों के साथ में पिंपल और ब्लैकेट को भी दूर करेगी। इतना बढ़िया से एक्सफोलिएट करेगी आपकी स्किन को कि आपके चेहरे के ऊपर जमी हुई पुराने से पुराने डेड सेल्स को भी ये बहुत बढ़िया से रिमूव करेगी। साथ में जो दूसरी रेमेडी है, ये आपके चेहरे के काले दाग धब्बों को हटाएगी, पिगमेंटेशन के ऊपर काम करेगी। अगर चेहरे के ऊपर बहुत ज्यादा डलनेस है, ऑयल बहुत ज्यादा बनता है, तो इस दोनों रेमेडी को आपने जरूर करना है। तो सबसे पहले वाला स्टेप है हमारा क्लींजर करने का। तो क्लींजर करने के लिए मैं आज अपने फेस को वॉश करी हूँ क्योंकि मैं जस्ट जिम से आई हूँ और मेरा फेस बहुत ज्यादा ऑयली और चिपचिपा है। तो सिंपल पानी के साथ में गीले टॉवल की हेल्प से मैं अपने चेहरे को पोंछ रही हूँ। और अब मैं करने वाली हूँ ये पॉलिशिंग। इस पॉलिशिंग को करने से मेरे चेहरे के जो डेड स्किन सेल्स हैं वो तो निकलेंगे ही, इसलिए मैं इसको आपके साथ शेयर कर रही हूँ। हेलो दोस्तों, मैं हूँ रेखा सिंह, आपका स्वागत करती हूँ मैं मेरे चैनल Rekha Singh Life पर फिर से एक बार लेके आ गई हूँ बहुत सिंपल रेमेडी। ये आपके पिगमेंटेशन को भी हटाएगी, झुर्रियों के ऊपर काम करेगी, पिंपल और ब्लैक हेड को भी बहुत बढ़िया से हटाएगी। अगर स्किन के ऊपर जमी हुई मैल है, पुराने से पुराने डेड स्किन सेल्स हैं, तो उसको ये रिमूव करेगी पॉलिशिंग। इसको आपको घर पर करना है। जिस तरीके से मैं इसको लगा रही हूँ उसी तरीके से आपको इसको लगाना है। जितना ज्यादा हो सके उतना ज्यादा मोटा परत आपको इसकी लगानी है। दो से तीन मिनट छोड़ने के बाद में आपको करनी है इसके ऊपर मसाज। मसाज करने से अब हम क्या कर रहे हैं, हमारे स्किन के जो डेड स्किन सेल्स है ना, जो हमारी स्किन के ऊपर एक परत जम जाती है डेड स्किन की, उसको अब ये रिमूव करेगी पॉलिशिंग। इसको आपको उस एरिया के ऊपर ज्यादा करना है जहां पर आपको पिगमेंटेशन और रफनेस ज्यादा, मतलब जहां पे खुरदरापन ज्यादा दिख रहा है वहां पर आपको इसको जरूर करना है। अगर आपके चेहरे के ऊपर कहीं पर भी पिंपल है तो वहां पर आपको इसको जरूर करना है, क्योंकि ये पिंपल के ऊपर जो एक ऑयल बन जाता है, जो एक जर्म्स की एक लेयर बन जाती है, उसको ये बहुत अच्छे से हटाएगी। लिप्स के अराउंड आपको जरूर करना है क्योंकि यहाँ पर कालापन बहुत होता है दोस्तों। बहुत लोग के ना काले काले लिप्स हो जाते हैं, तो अगर आप इस पॉलिशिंग को जरूर करेंगे अपने लिप्स पे तो ये आपके होठों को भी पिंक करेगा, ठीक है। तो इसको आपको जरूर करना है। पांच से सात मिनट की मसाज करने के बाद में रिजल्ट आपको वाव वाला मिलेगा दोस्तों। तो इसी बात पे एक लाइक तो बनता है। तो अगर मेरा वीडियो अभी तक पसंद आ गया हो तो लाइक जरूर कर दीजिए। मेरी स्किन देखने के बाद में तो आप पक्का कर देंगे, सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकॉन के साथ में। तो ये हो गई हमारी आज की ऐसी पॉलिशिंग जो हमारे चेहरे की डेड स्किन सेल्स को हटाई है। किस तरह से मैंने बनाया है, बनाने का प्रोसेस देख लीजिए, बहुत सिंपल है। हमें क्या करना है, हमें लेनी है एक से दो चम्मच कॉफी। कोई भी ब्रांड की कॉफी लीजिए दोस्तों। कॉफी हमारी स्किन को बहुत बढ़िया से एक्सफोलिएट करती है। अगर चेहरे के ऊपर झुर्रियां हैं, पिंपल हैं, तो उसको ये बहुत बढ़िया से हटाती है। इसमें पाया जाना कैफीन वो होता है एंटी एजिंग से भरपूर। ये हमारी स्किन को बहुत बढ़िया से झुर्रियों से भी निजात दिलाता है दोस्तों। अगर रिंकल बहुत ज्यादा है तो आपको कॉफी को रेगुलर यूज करना चाहिए। दूसरा जो चीज मैं लेके आई हूँ ये इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये है हमारी आज की खांड। ये मेरा सीक्रेट है जो कि मैं मेरी स्किन के ऊपर हमेशा लगाती हूँ। खांड मतलब कि प्योर देसी बूरा जिसको चीनी बोलते हैं। चीनी एक दूसरी चीज हो जाती है, लेकिन जो खांड होती है वो प्योर देसी खांड होती है। इसमें पाए जाने वाले तत्व हमारे चेहरे को बहुत बढ़िया से एक्सफोलिएट करते हैं, एजिंग के प्रोसेस को स्लो डाउन करते हैं। तीसरी जो चीज मैं इसमें डाल रही हूँ वो है ब्लीचिंग से भरपूर विटामिन सी, जो कि है नींबू में पाया जाता है। तो हम इसमें डाल रहे हैं विटामिन सी, मतलब कि नींबू का जूस। हमें उतना डालना है जितने में ये थिक पेस्ट बन जाए, ज्यादा मत डाल दीजिएगा दोस्तों, क्योंकि हमें इसको गाढ़ा ही रखना है, पतला बिल्कुल नहीं करना है, ठीक है। इस बात का आपको ध्यान देना है। तो मैंने लिया है करीब चार से पांच बूंदे इसमें। अब आपको इसको बहुत बढ़िया से मिक्स करना है। मिक्सिंग करने का काम बहुत जरूरी है दोस्तों। इसको आपको मिक्स करते वक्त ऐसे ही नहीं छोड़ना है। अब आपको इसको तब तक मिक्स करना है जब तक ये हल्का कलर ना छोड़ दे। मतलब इसका कलर आप देखेंगे कि दो से तीन मिनट जब इसको आप अच्छे से मिक्स करेंगे, दो से तीन मिनट में इसका कलर चेंज हो जाएगा और वही हमें जरूरी चाहिए, ठीक है। आपको कॉफी और शुगर ऐसे ही नहीं मिक्स करना है, अच्छे से इसका कलर चेंज होने तक इसको अच्छे से मिक्स करना है। ये बन गया है हमारा आज का ऐसा एक्सफोलिएटर जो हमारी स्किन के एजिंग को भी कम करेगा, साथ में हमारे ब्लैक एंड व्हाइट हेड को भी कम करेगा। इसको आप रेगुलर दो से तीन बार हफ्ते में जरूर लगाइए दोस्तों, बहुत यूजफुल है, ठीक है। अब हम करते हैं हमारा दूसरा पैक जो कि मैंने आपको बनाया है, पिंपल के लिए बताया है। अगर आपके चेहरे के ऊपर ऑयल बहुत ज्यादा बनता है, चेहरे के ऊपर पिंपल बहुत ज्यादा आते हैं, कालापन बहुत ज्यादा है, पसीना बहुत ज्यादा आता है अगर आपके चेहरे के ऊपर, तो आपको इस रेमेडी को रेगुलर करना है, ठीक है। इसको करने से क्या होगा दोस्तों, ये हमारे चेहरे के काले स्पॉट्स को हटाएगा। मतलब चेहरे के ऊपर काले दाग धब्बे जो पड़ जाते हैं, पुराने से पुराने काले दाग धब्बे पड़ गए हैं, उसको ये हटाएगा। साथ में ये आपके चेहरे को बहुत बढ़िया से एक्सफोलिएट भी करेगा, आपके टोन को इंप्रूव करेगा, चेहरे को गोरा करेगा, चेहरे के ऑयल पिंपल को हटाएगा, पिगमेंटेशन के ऊपर काम करता है ये पैक, और आपके चेहरे को ये टाइट भी करता है। दोस्तों मैं यहाँ पर ये भी एक चीज आपके साथ मेंशन कर देती हूँ, बहुत लोगों की स्किन ऐसी हो जाती है कि डल लगने लगती है, चेहरे के ऊपर बिल्कुल भी नूर ही नहीं होता है, ऐसा लगता है ना चमक खत्म हो गई है। तो अगर आप इस पैक को रेगुलर करेंगे दोस्तों, आप सुन रहे हैं मैं बोल रही हूँ रेगुलर, मतलब कि आप इसको पूरा हफ्ता लगा सकते हैं। इसको आप एज ए फेस वॉश भी यूज कर सकते हैं दोस्तों। जिस तरह से मैं आपको बता रही हूँ उसी तरीके से मैंने इसको लगाया, उसके बाद में पांच मिनट के बाद में आपको इसको पोंछना है। सेमी ड्राई होने के बाद में आप मेरा जो शुरू का वीडियो था वहां देखिए और अब आप मेरी स्किन देखिए, आपको डिफरेंस समझ में आएगा कितना क्लीन हुआ है। तो चलिए बना लेते हैं किस तरह से बनाना है। हमें इसके लिए लेना है बेसन। बेसन कौन सा दोस्तों, जो चने की दाल का बेसन होता है ना, जिसका कड़ी चावल जो हम कड़ी बनाते हैं, पकोड़े बनाते हैं, वही वाला बेसन आपको लेना है। अगर आपके पास बेसन नहीं है तो क्या करेंगे, तो आपको मुल्तानी मिट्टी लेनी है। लेकिन मैं प्रेफर करूंगी आपको, अगर आपको चेहरे को कलर को इनहेंस करना है तो बेसन ही लीजिएगा दोस्तों, बेसन हमारे कलर को इनहेंस करता है। दूसरी चीज हमने इसमें डालनी है एक चम्मच हनी, जिसमें पाए जाते हैं ऐसे तत्व जो एंटीबैक्टीरियल से भरपूर होते हैं। अगर आपके फेस के ऊपर कोई भी फंगस है, पिंपल है, तो उसको हनी बहुत अच्छे से हील करता है। तीसरी चीज हमने इसमें मिलाई है रॉ मिल्क, कच्चा दूध। कच्चा दूध आपके कलर को गोरा करता है दोस्तों। अगर आप कच्चे दूध को रेगुलर अपने चेहरे पे लगाएंगे ये आपके कलर टोन को इनहेंस करेगा। और चौथी चीज मैंने इसमें मिलाई है कस्तूरी हल्दी, यानी कि वाइल्ड टर्मरिक। आपको यही लेनी है दोस्तों। ये आपके चेहरे के ऊपर बनने वाले पिंपल्स के ऊपर काम करती है और यही आपको अपने पैक में यूज करनी चाहिए दोस्तों, ठीक है। ये पैक को आप अगर रेगुलर भी लगाएंगे, रोज सुबह शाम भी लगाएंगे, तो आप अपने चेहरे के कलर को इनहेंस होता हुआ देखेंगे, गोरा होता हुआ देखेंगे। चेहरे के ऊपर जमी हुई पुरानी से पुरानी मैल हटेगी। इसको आप पूरे शरीर पे लगा सकते हैं, इसको आप बच्चों से लेके बूढ़ों को लगा सकते हैं। ये हर स्किन टाइप को सूट करती है दोस्तों, तो इसको आपको रेगुलर यूज करना है। आशा करती हूँ, होप करती हूँ कि आपको मेरी ये छोटी सी प्रस्तुति अच्छी लगी होगी, क्योंकि एक ऐसी चीज है जिसको कि कोई भी अपना सकता है, क्योंकि पिंपल की प्रॉब्लम, कालेपन की प्रॉब्लम हर किसी को होती है दोस्तों। तो ये दो रेमेडी अगर आप रेगुलर अपने स्किन के रूटीन में ऐड कर लेते हैं, मतलब कि मॉर्निंग इवनिंग दोनों टाइम अगर आप एक बार भी कर लेते हैं, तो आप अपनी स्किन की बहुत सारी प्रॉब्लम से छुटकारा पा जाएंगे। तो आशा करती हूँ अभी तक अगर आपने लाइक नहीं किया है तो मेरे चैनल को लाइक कर लीजिएगा। ग्लो आपको मेरे चेहरे के ऊपर दिखाई दे रहा होगा, तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा, फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ में शेयर करिएगा। मिलते हैं ऐसे ही किसी बढ़िया वीडियो में। Bye bye, take care, see you. अपनी सेहत का ख्याल रखिए।